यूनित टेस् फर्स्स जो आपके एक्जाम में होने वाला है इसमथ में 22 में उसके लिए ये यूनित टेस्ट बना 1 रहा थीक है तो मैं जो है वो क्या बोलते हैं बुक वाला कोस्टन्स नहीं कराओंगा ठीक है चार ही बुक वाला कोस्टन्स लिए थे जादा नहीं लिए थे ठीक है तो कोस्टन अब फाइव से स्टार्ट करते हैं हम लोग त्लिक है बूला जा रहा है पहला कोस्टन क्या कि कोशंटन्स आफाइव से स्टार्ट करते हैं आएज इसमें क्या बोला जा रहा है मृरीदू का बिलोम सब्द बताईए ठीक है मृरीदू का जो है उल्टा सब्द क्या होता है तो आपने सुना होगा कि वह आदमी जो है काफी मृरीदू वचन बोलता है तो इसका उल्टा हो जाएगा कटू वचन ठीक है आपसा नमबर ए जो है बिल्कुल सही आंसर है जीनों ने आपसा नमबर ए दिया वो बिल्कुल सही है मृरीदू का बिलोम सब्द होता है कटू देखे कोश्चा नमबर शीक्त में क्या बोला जा रहा है नीर अर्थक का बिलोम सब्द क्या है ठीक है नीर अर्थक सब्द होता ह यह क्या कह रहा है क्या सब्द से कहा जा रहा है और अर्थक का मतलब की कोई अर्थ निकल रहा है ठीक है आगे question number 7 में बूला जा रहा है गंगा का जल समस्त पद बनाईए जैसे गंगा का जल है इसको समस्त पद में बनाना है मतलब इसको हम कैसे एक सब्द कर सकते हैं यहां तो तीन सब्द बन गाना गंगा का जल ठीक है गंगा जल इसको लिख सकते हैं ये एक सब्द बन जाएगा ठीक है ये दोनों बिल्कुल गलत है option number A ही जो है बिल्कुल जो भी दे रहा है वो सही है गंगा जल जो है इसका बिल्कुल जो है सही आंसर है आप सबको पता होगा सायद की संदी बीछेद किसको बोलते हैं नहीं पता है तो देखिए मैं बता देता हूँ फिर वार, रवी वार, ये दो सब्से मिल के बना है, ठीक है, तो जब दो सब्से जो मिल के बनता है, उसको अलग-अलग कर देते हैं, अलग-अलग उसको कर दी, जैसे रवी वार दो सब्से मिल के बना था, इनको हम लोग क्या कर दी है, अलग-अलग कर दी, उसी को क्या बोलत तो उसी तरह से आपको question number 8 में बोला जा रहा है दिनेस सब्द जो है इसका जो है संधी विच्छेद कीजिए तो दिनेस का जो संधी विच्छेद होगा वो option number B में देख रहा है दिन प्लस में इस ठीक है एस नहीं होगा यह बिल्कुल गलत है और सब ही नहीं होगा यह भी बिल्कुल गलत है option number C sorry B जो है बिल्कुल ही correct answer है दिन प्लस इस दिनेस ठीक है आगे देखें next question number 10 में क्या बोला जा रहा है चीन की लीपी कौन सी है चीन का जो है वो लीपी कौन सा है जैसे कि हम लोग का देउनाग्री लीपी है जो इंडिया का भारत का लीपी है वो क्या है देउनाग्री लीपी है उसी तरहीके से आपको चीन है चाइना है उसका कौन सा लीपी है तो आपको पता होगा उसका जो लीपी है वो है रोमन लीपी option number C जो है बिल्कुल correct answer है पानी सब्द का पार्यवाची सब्द बताईए यह कौन नहीं जानता होगा जो भी जल पानी का मतलब ही क्या होता है जल यह तो आम भासा में भी सुनने को मिलता है सहन सहे इसके लिए एक सब्द बताईए जैसे मैं बोल दिया वह बहुत दयावान है तो इसके Helsing होता है उसको एक सब्द में क्या बोलते हैं गलत है जिसमें सहनसिलता होता है सहन सिलता का मतलब यही मतलब दयालू होता है जिसमें मतलब मालीजे कोई दुखी है तो वो दुखी हो जाता है कोई खुस है तो खुस हो जाएगा ठीक है उसी को सहन सील बोलते हैं ठीक है आगे देखे फिर आपको बोला गया समस्त पद बताएं ठीक है तीन नेत्रों का समूँ ठीक है अब इसके लिए एक सब्द कोई बताएं तो मैं नहीं भी इसको जानता अगर मैं ऐसे स्टूडिन्ट इसको सोचता इसको नहीं भी जानता तो देखें मेरे को डिरेक्ट दिख है तुर शर canon का मतल юटी में होता है तेन होता है त्री नेट्र का मतलब हैं एक साथ है उसको क्या हो लेंगे त्री नेत्र त्री नेत्र तीन आख को सब्सक्राइब होते हैं तो अगर आपने पढ़ा नहीं है तो मैं सिर्फ अभी उपर उपर से बताता हूं लेकिन इसका वीडियो मेरे चैनल सब्सक्राइब होते हैं अब तो यहां पर तीन लिख दीजें मेरे इंट्रेस्टिंग चैप्टर है अब देखें यह जो कोश्चन है अगर कोई नहीं बता पाए तो समझे कि वह बहुत मतलब क्या बहुत सकते हैं बैक बेंचर्स का भी बैक बेंचर्स है बोला जारे कोश्चन है वह फिप्टिंथ में भासा के कितने भेद होते हैं यह तो हम लोग वन क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि एक जो होता है मौखिक भासा होता एक लिखने वाला आपका देशी लैंग्वेज में मैं समझाता हूं ठीक है एक तो हम लोग स्पीक के कर सकते कर सकते हैं दूसरा राइट करकर के लिखनी कर सकते हैं और तीसरा संकेत कर सकते हैं ठीक है इसारा जैसे हाँ करते हैं तो लगतला बहुट अच्छा आँख मारते तो कुछ त तीन तरह से अपने आपको मन का भाव है उसको हम लोग दूसरे के सामने इस परहला बोलays लिख के और संकेत या फिर इसारा देखे तो यही तीन टाइप हो जाता है भासा का ठीक है तो अप्सन नबर ए जो है बिल्गुल सही है आई हो मेरे को पता है कि आप लोगों में से ज्यादा जो है 90% स्टूइन्ट को कर लिए होंगे ठीक है आगे कोचननि में बोला जा रहा है अपराध का समनार्थक सब्द समनार्थक सब्द का मतलब जिसका मीनिंग जो है अब देखें यह question मैं इसलिए ले रहा हूं क्योंकि महाभारत तो 50% स्टूडेंट ने तो देखा ही होगा तो बोला जा रहा है आगे दुर्योधन में नहीं था अगर आपको नहीं पता कि दुर्योधन कौन था ठीक है तो book तो चल रहा है 7th class में पढ़ना चोटा सा वह तो अ अंदर जो था ग्यान का कमी था ठीक है तो यहां क्या हो जाएगा जो है यहां पर फिल कर सकते हैं ठीक है आगे बुला जा रहा है question number 18 में कोसिस सब्द का पर्यावाची सब्द है ठीक है पर्यावाची सब्द का मतलब जिसका मीनिंग से सेम होता है तो कोसिस का मतलब प्रया कर रहा है आपको इसी तरह से पढ़ने के लिए कोसिस प्रयास हमेशा करना पड़ेगा ठीक है आगे देखे question number 19 में बोला जा रहा है राक्षस का विलोम सब्द है ठीक है राक्षस का मतलब बिलेन ही होता है मतलब समझा एक तरह से सैतान जिसको बोल सकते है ठीक है तो इसका बिलोम सब्द इसका बिलोम सब्द क्या हो जाएगा देउता राक्षस अगर देशी लैंग्वेज में बता है तो हीरो और विलेन यह बिल्कुल नहीं कर दीजेगा फर्स्ट और सेकेंड कोई नहीं किजेगा फर्स्ट और थर्ड भी जो है करेक्ट होगा ठीक है आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा यह यह यूनिट टेस्ट वन था ठीक है मेरे चैनल पर चुए मैथ साइन्स इंग्लीज एससटी हर एक सब्जेक्ट का यूनिट टेस्ट पर जा करके देख सकते हैं हमारे चैनल लम्ट क्लासेश ठीक है लम्ट क्लासेश पर जो आप देख सकते हैं मैंने हर एक सब्जेक्ट का जो है वीडियो अपलोड किया ठीक है यूनिट टेस्ट पर